स्वागत है साथियों आपका अपने स्टूडेंट साथी यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करेंगे दृष्टि के कुछ बुक्स आई है जो कि एनसीईआरटी थ्रू क्वेश्चंस वाली बुक है और काफ़ी अच्छी बुक है, काफ़ी अच्छा हम लोगों ने इसको ऑलरेडी रिव्यू भी किया है, तो सोचा एक बार आपके साथ शेयर किया जाए। तो आप देख सकते हो ये पहला बुक जो है हिस्ट्री का है, एनसीईआरटी बेस्ड कंप्लीट आपको इसमें बुक्स मिलते हैं। हिस्ट्री का ये पहला बुक है जिसमें आपको क्लास 6 से लेके 12 तक नई और पुरानी एनसीईआरटी बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है और साथ में आपको इसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी मिलता है। तो ये बुक का कवर है, आप यहाँ पे देख सकते हो। आप लोग हमेशा ये कंप्लेंट करते हो कि बुक का कुछ अंदर का भी दिखाओ आप, तो इस वीडियो में हम लोग साथ साथ वो भी देखते हुए चलेंगे। तो ये पहला बुक है भारतीय इतिहास का, जिसमें आपको पूरा कक्षा 6 से लेकर 12 तक की नई एवं पुरानी एनसीईआरटी का अध्यायवार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का व्याख्या सहित हल इसमें मिलता है। और एक डेमो हम लोगों ने यहाँ पे आपके लिए रखा है। तो ये हमारे अतीत जो है पार्ट 1, ये क्लास 6 का चैप्टर है, शायद आप लोगों ने देखा होगा एनसीईआरटी अगर आपने पढ़ा होगा तो इस टाइप से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ कि गेहूं और जौ की फसलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो दो स्टेटमेंट यहाँ पे दिया गया है, इसमें से आपको सेलेक्ट करना है। करेक्ट आंसर देने के बाद यहाँ पे पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको मिलता है इस पूरे क्वेश्चन का। उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 2, इसी तरीके से आपको पूरा कंप्लीट एनसीईआरटी 6 से लेकर 12 तक का जितने भी चैप्टर्स हैं सभी चैप्टर का अध्यायवार है ना, यानी कि टॉपिक वाइज आपको इसमें क्वेश्चंस मिलते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में, साथ ही साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन इस काइंड ऑफ आपको इसमें मिलते हैं। तो ये आपके बुक के कंटेंट की बात की जाए तो यहाँ पे जैसे क्लास 6 का हम लोगों ने देखा तो हमारे अतीत, उससे रिलेटेड जितने भी टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस बनते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्मेट में, वो पूरा आपको इसमें मिलता है, साथ ही साथ डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलता है। फिर अगर हम लोग प्राचीन इतिहास में जाते हैं तो आदिम मानव, नगर जीवन का आरंभ, वैदिक युग का जीवन, भारत 600 ईसा पूर्व से 400 ईसा पूर्व तक। क्लास 7 की बात की जाए तो हमारे अतीत पार्ट 2, जिसमें आपको 1000 वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल, नए राजा और उनके राज्य, दिल्ली के सुल्तान, मुगल साम्राज्य, इन सब से आपको टॉपिक वाइज। इसी तरीके से आपको क्लास 12 में अगर बात किया जाए तो भारत इतिहास के कुछ विषय जिसमें ईंटें, मनके और तथा अस्थियां, राजा, किसान और नगर, बंधुत्व, जाति तथा वर्ग, विचारक, विश्वास और इमारतें, ये जो आपका क्लास 12 का टॉपिक्स हैं उससे रिलेटेड आपको इस पूरे बुक में objective questions with detailed explanation मिलेगा। बात करते हैं दूसरे सब्जेक्ट के बारे में, तो ये है आपका एनसीईआरटी बेस्ड भारत एवं विश्व का भूगोल, यानी कि इंडिया और वर्ल्ड ज्योग्राफी आपको आपका ये बुक है। तो इंडिया एंड वर्ल्ड ज्योग्राफी की बात की जाए तो यही वो बुक है, 4th addition है, लेटेस्ट एडिशन है, काफ़ी अच्छी किताबें हैं।
और NCERT based है, तो हम लोगों ने सोचा कि इसका कंप्लीट एक बार थोरो रिव्यू किया जाए। और ये हमारे ऐप एंड वेबसाइट दोनों पे लाइव है, साथ ही साथ व्हाट्सएप के थ्रू भी आप ऑर्डर प्रोसेस कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप ये पूरे बुक का entire combo history, polity, economy, geography, science, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मिलेंगे, आप ऑर्डर कर सकते हो, घर बैठे मंगवा सकते हो। ये भी आपका क्लास 6 से लेकर 12 तक की नई एवं पुरानी NCERT का अध्यायवार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का व्याख्या सहित हल। इसी तरीके से जिस तरीके से हम लोगों ने हिस्ट्री का पूरा देखा, उसी तरीके से ये भी आपका 6 से 12 तक आपको पूरा इसमें topic wise questions, answers with detail solutions. बात की जाए पहला इसका एक डेमो हम लोग देख लेते हैं। तो ये क्लास 6 का पहला चैप्टर है हमारा आवास। तो इसमें आप देख सकते हो सौर मंडल में पृथ्वी, तो निम्नलिखित में से कौन से खगोलीय पिंड है, तो इसका जो भी आंसर होगा उसका पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे इस तरीके से दिख रहा है। सेम उसी काइंड ऑफ किन खगोलीय पिंडों को तारा कहते हैं, जो आकार में बहुत बड़े नहीं हो, जिनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश होता है, जिनके पास अपनी ऊष्मा तथा प्रकाश नहीं होता है, जो अपने अक्ष में घूमते हुए दूसरे पिंड की परिक्रमा करते हैं। तो इसका भी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बात करेंगे थर्ड बुक के बारे में, जो कि है इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी। इसमें आपका कंबाइंड है, पॉलिटी और इकोनॉमी आपका कंबाइंड है, इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमी ये बुक है। और इसमें आपका क्लास 8 से लेकर 12 तक, क्योंकि पॉलिटी और इकोनॉमी आपका क्लास 6 से तो होता नहीं है, क्लास 8 से ही होता है, क्लास 8 से ही सिलेबस में आपको पढ़ना भी है। तो क्लास 8 से लेकर 12 तक की NCERT का अध्यायवार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का व्याख्या सहित हल। सेम उसी काइंड ऑफ जिस तरीके से हम लोगों ने हिस्ट्री और ज्योग्राफी को देखा, सेम उसी काइंड ऑफ ये भी बुक डिजाइन एंड डेवलप्ड है। सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन थर्ड, ये आपका कक्षा 8 का पहला चैप्टर है, जिसमें आपका भारतीय संविधान और धर्मनिरपेक्षता यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड सेकुलरिज्म। तो इससे पहला क्वेश्चन आपका है संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसका पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको मिलता है। संविधान सभा के गठन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे मिलता है। तो ये इस तरीके से ये वाली बुक भी आपकी डिजाइन एंड डेवलप्ड है क्लास 8 से 12 तक, क्योंकि सिलेबस में आपका क्लास 8 से 12 तक ही, 8 से ही आपका जो है पॉलिटी और इकोनॉमी शुरू होता है, ना कि 6 से। उसके बाद बात करेंगे सामान्य विज्ञान, ये आपका सामान्य विज्ञान है। इसमें आपका क्लास 6 से लेकर 12 तक की NCERT का अध्यायवार वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का व्याख्या सहित उत्तर, जिस तरीके से हम लोगों ने देखा सहित हल। तो ये इसका पहला क्वेश्चन, पहला चैप्टर है क्लास 6 का, भोजन यह कहाँ से आता है, तो निम्नलिखित में से कौन सर्वाहारी की श्रेणी में आता है। तो इसके अंदर में आपका जो भी ऑप्शंस आपको होंगे उसका पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। मधुमक्खियों फूलों से मकरंद एकत्र कर इसे भंडारित करती है क्योंकि, इसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको मिलता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, पौधे एवं जंतु भोजन के मुख्य स्रोत हैं, सभी पौधों की जड़, तना, पुष्प और पत्तियों को खाया जाता है, कुछ पौधों के दो या दो से अधिक भाग खाने योग्य होते हैं, कौवा मांसाहारी जीव है। ये आपका स्टेटमेंट है, उससे रिलेटेड आपका पूरा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मिलता है। उसके बाद मैच the following के भी क्वेश्चंस मिलते हैं, मतलब अलग अलग kind of questions, improvised form of questions, multi dimensional form of questions आपको इन सारे बुक्स में देखने को मिलते हैं। और हम लोग जो अभी एनसीईआरटी बेस्ड अपना टेस्ट सीरीज पूरा कंप्लीट चला रहे हैं जीके जीएस फाउंडेशन कोर्स, वो भी इन्हीं सारे बुक्स के ऊपर बेस्ड है, वो भी एनसीईआरटी के ही ऊपर बेस्ड है। इन सारे बुक्स के ऊपर नहीं कहेंगे, ये सारे बुक्स जिन बुक्स के ऊपर बेस्ड है, मतलब एनसीईआरटी बेस्ड है ये बुक्स, तो एनसीईआरटी बेस्ड हमारा भी पूरा कंप्लीट जीके जीएस का फाउंडेशन बैच लाइव है, जिसका लिंक हम लोग डिस्क्रिप्शन में पूरे इंटायर प्लेलिस्ट का डाल देंगे जीके जीएस फाउंडेशन कोर्स का। साथ ही साथ हमारे स्टूडेंट साथी ऐप पे, NCERT based test series भी लाइव है साथियों, तो आप वो टेस्ट सीरीज भी जाके दे सकते हो, एनसीईआरटी बेस्ड है कंप्लीटली। और ऐसे ही क्वेश्चंस आपको हमारे ऑनलाइन टेस्ट सीरीज में भी देखने को मिलेंगे। तो ये चार बुक का कॉम्बो है, इसको आप लोग kitabwale ऐप के थ्रू ऑर्डर कर सकते हो, घर बैठे मंगवा सकते हो। और साथ ही साथ कैश ऑन डिलीवरी की भी फैसिलिटी उपलब्ध है इन सारे बुक्स पे। तो thanks for watching and all the very best, thank you so much.